हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आज के दिन का पहला वीडियो जरूर देख लेना, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इस वीडियो का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इन द केस अगर आपने फर्स्ट टाइम विजिट किया तो चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करना। एंड कल के दिन की बात करें तो यस दोस्तों, FREE STOCK MARKET CLASSES इस चैनल के ऊपर कल सुबह साढ़े दस बजे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो आने वाला है। बिल्कुल भी इस वीडियो को मिस मत करना। अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसका लिंक ऊपर आई बटन पे या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, तो ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट करके ऑल को ज़रूर सिलेक्ट करके रख लेना। तो दोनों चैनल को सब्सक्राइब किया है तो चलिए दोस्तों फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। आज के दिन की बात करें 28 तारीख, बहुत ही इंपॉर्टेंट इवेंट यहाँ पे हम लोग को देखने को मिल रहे थे और भी बहुत सारे इवेंट्स से रिलेटेड आउटकम आना बाकी है। जैसे आएगा मैं उससे रिलेटेड भी वीडियो बना दूंगा। पिछला वाला वीडियो भी आप लोगों ने देखा होगा, स्प्लिट से रिलेटेड न्यूज़ आ गई। अभी यहाँ पे हम लोग यहाँ पे बात करने वाले एक ऐसा इवेंट जहाँ पे सर्वाइवल की बातें चल रही थी। सो, आप लोगों को पता है यहाँ पे मैं किस चीज़ की बात कर रहा हूँ, Supreme Court and Supreme Court and SpiceJet. SpiceJet की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, कहानी तो आप लोगों को यहाँ पे पता ही है कि स्पाइस जेट ने किससे पैसा लिया था। यहाँ पे जो स्विस फर्म है क्रेडिट स्विस एजी, उनके ओर से पैसा लिया गया था, लगभग डेढ़ सौ करोड़ आप लोग बोल सकते हो, उधार लिया गया था, लोन लिया गया था। एंड जब पेमेंट का टाइम आया तो स्पाइस जेट पेमेंट नहीं कर रहा था। सो क्रेडिट स्विस की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो वो कोर्ट में चले गए, divisional court, step by step जाना पड़ता है। तो पहले नॉर्मल कोर्ट में वहाँ पे वो चले गए एंड वहाँ पे जो फैसला सामने आया वो शॉकिंग था। सीधा फैसला यहाँ पे आ गया कि जज ने सुना दिया कि स्पाइस जेट अगर पैसा नहीं दे पा रहा है बंद कर दो कंपनी, लिक्विडेट कर दो। सो, ये जो फैसला सामने आया था तो उसको स्पाइस जेट ने चैलेंज किया। कहाँ पे चैलेंज किया, नेक्स्ट स्टेप यहाँ पे आ जाता है high court, Madras high court में चले गए। एंड मद्रास हाई कोर्ट में भी स्पाइस जेट को कोई रिलीफ नहीं मिला। वहाँ पे भी उन्होंने जो पहले वाला जो कोर्ट का जो फैसला था उसको रिटेन रखा, मतलब कंपनी को बंद किया जाए क्योंकि आप लोग पैसा तो दे नहीं रहे हो। सो फाइनल ऑप्शन कहाँ पे बचता है, तो अभी सुप्रीम कोर्ट बचता है। तो सुप्रीम कोर्ट के पास चले गए स्पाइस जेट एंड स्पाइस जेट ने यह भी कहा था कि मद्रास हाई कोर्ट ने जो आखिरी टाइम दिया था 28 जनवरी, आज ही का टाइम यहाँ पे दिया था कि आज के दिन अगर पैसा दे दिया तो फिर ठीक है, कुछ पेमेंट्स का उन्होंने परसेंटेज यहाँ पे बताया था, वरना कंपनी बंद करने का ऑर्डर यहाँ पे पास हो सकता है, लिक्विडेटर अपॉइंट हो सकता है। सो आज ही के दिन सुप्रीम कोर्ट के ओर से फैसला आना इंपॉर्टेंट था एंड फैसला यहाँ पे आ चुका है। सो दोस्तों सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पे स्पाइस जेट को यहाँ पे राहत दी है। किस वजह से, तो यहाँ पे उनको कहा है कि आप पेमेंट तो करोगे, तीन हफ्ते का आपको टाइम देते हैं। सबसे पहले बातचीत करो, रिजॉल्व करो, ये जो आपका फाइनेंशियल डिस्प्यूट चल रहा है जहाँ से आपने पैसा उठाया क्रेडिट स्विस से, उनके साथ बातचीत करके देखो अगर कुछ सॉल्व होता है कि नहीं। अगर नहीं होता है तो तीन हफ्ते से रिलेटेड अगर हम लोग बात करें, कोई ना कोई उसके बाद का फैसला सुप्रीम कोर्ट में सुनाया ज़रूर जाएगा। एंड जो यहाँ पे ऑलरेडी जो ऑर्डर यहाँ पे पास किया गया था मद्रास हाई कोर्ट से रिलेटेड कि स्पाइस जेट का लिक्विडेशन कर दो करके। तो फिलहाल तो यहाँ पे हाई कोर्ट ने उसके ऊपर स्टे ऑर्डर यहाँ पे लगा दिया है। सो हम कह सकते हैं कि तीन हफ्ते का यहाँ पे राहत पीरियड यहाँ पे मिल चुका है स्पाइस जेट को। नो डाउट ये तीन हफ्ते में उनको यहाँ पे पैसा कुछ ना कुछ करके जुटाना पड़ेगा, क्योंकि अगर मैं बात करूँ, अगर कोई यहाँ पे कोर्ट तक यहाँ पे जा चुका है तो मुझे नहीं लगता कि क्रेडिट स्विस यहाँ पे एग्री हो जाएगा कोई। नॉर्मल अगर हम लोग यहाँ पे बात करें रिजॉल्व की, रिजोल्यूशन की अगर हम लोग बात करें, जो भी फैसला यहाँ पे रहेगा वो स्ट्रेट अवे यहाँ पे जो उन्होंने पैसा दिया है उसी से रिलेटेड पेमेंट में यहाँ पे होने वाला है। सो आप सभी लोगों को पता है कि यहाँ पे जब भी इस तरीके का फैसला सुनाया जाता है, सो दोनों पक्ष के जो सीनियर एडवोकेट होते हैं उनके साथ यहाँ पे ये बातचीत यहाँ पे की जाती है। सो स्पाइस जेट के तो एडवोकेट तो नो डाउट यहाँ पे खुशी-खुशी इस चीज़ को तो एक्सेप्ट ही करेंगे, क्योंकि वरना वैसे ही उनके पास ये आखिरी दिन था। सो तीन हफ्ते का टाइम उनके लिए वेलकमिंग पॉइंट था। उसी के साथ साथ अगर हम लोग स्विस फर्म की बात करें, उनके भी जो एडवोकेट थे उन्होंने भी ये जो फिलहाल एडजॉर्नमेंट हम लोग को देखने को मिल रहा है वो उन्होंने फिलहाल तो यहाँ पे एग्री कर लिया है। सो फिलहाल हम लोग कह सकते हैं स्पाइस जेट का लिक्विडेशन तीन हफ्ते के लिए टल चुका है, ऐसा तो हम लोग बोल सकते हैं, क्योंकि पेमेंट करना टला नहीं है, पेमेंट उनको यहाँ पे करना पड़ेगा। अगर वो पेमेंट नहीं करते तो शायद से स्पाइस जेट जैसी कंपनी हम लोग को बंद होते हुए देखने को मिल सकती है। डिपेंड करता है कि आगे का ये किस तरीके का फैसला यहाँ पे लेते हैं, किस तरीके से ये बातचीत यहाँ पे करते हैं। सो बाकी की चीज़ें की अगर मैं बात करूँ तो ऑलरेडी आप लोगों को सीक्वेंस में बता चुका हूँ कि कैसे निचले कोर्ट में पहले फैसला लिया गया, देन मद्रास हाई कोर्ट में एंड अभी सुप्रीम कोर्ट में। सो तीन हफ्ते का टाइम है, ज़रूर नोट करके रख लेना। तीन हफ्ते बाद हम लोग ज़रूर यहाँ पे वापस आएंगे कि स्पाइस जेट यहाँ पे क्या कर रहा है। सो आज जैसे ही ये फैसला सामने आया तो आप लोगों को पता है ट्रेडिंग के लिए बहुत ही अच्छी न्यूज़ थी ये, एंड उसके चलते हम लोग को स्पाइस जेट में शुरुआत से ही हम लोग को अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिली थी। सो प्लीज़ यहाँ पे इन्वेस्टर ने बिल्कुल भी इस स्टॉक को कंसिडर नहीं करना, इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी है ही नहीं। जो कंपनी अपने सर्वाइवल के लिए फाइट कर रही है वहाँ पे इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी ना के बराबर होती है। ऐसे कंपनीज का मतलब डूबना ही हम लोग को ऑलमोस्ट यहाँ पे मतलब ज़्यादा देखने को यहाँ पे मिलता है। अभी तक अगर आप लोग एवरेज पास्ट हिस्ट्री निकाल कर देखोगे, अभी तक ऐसे जितने भी केसेस हुए हैं, बहुत ही रेयर कंपनी ऐसे एग्जांपल्स है जहाँ पे कंपनीज बची है, एंड जो कंपनीज बची भी है उनमें कमबैक भी नहीं हुआ है। मतलब इन्वेस्टमेंट के पर्पस के अगर हिसाब से अगर मैं बात करूँ तो बिल्कुल भी ये स्टॉक आप लोगों ने कंसिडर नहीं करना है। ट्रेडर वाले यहाँ पे फायदा उठा सकते हैं, अप्स एंड डाउन जैसे आप लोग पोजीशन लेना चाहते हो आप ले सकते हो। ये चैनल इन्वेस्टमेंट का है तो आप देख सकते हैं इसके पहले भी ऐसी एक्टिविटीज़ हुई थी, स्टॉक नीचे गया था, फिर ज़बरदस्त तेज़ी आई थी, बहुत से लोगों ने यहाँ पे भी अगेन निवेश किया एंड वो वापस यहाँ पे फंस चुके हैं। सो यहाँ पे सीखने वाली सबसे मेन इंपॉर्टेंट बात दोस्तों, यहाँ पे मैं कुछ पॉइंट्स हाईलाइट करना चाहूँगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे ट्रेडिंग देखने को मिलेगी, ज़्यादा डिलीवरीज देखने को यहाँ पे नहीं मिलेगी। सो चौबीस परसेंट के आसपास यहाँ पे डिलीवरीज, जो कि एक नॉर्मल बात है। नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़, इसको तो मैं जितना हो सके स्टार मार्क करना चाहूँगा, सिर्फ तीन हज़ार नौ सौ मतलब चार हज़ार करोड़ की कंपनी पकड़ना, माइक मतलब स्मॉल कैप टाइप कंपनी।
जितने भी ये स्मॉल कैप टाइप कंपनी होते हैं दोस्तों, इनका बिजनेस आपको बाहर से लगेगा अरे स्पाइस जेट इसका बिजनेस कितनी बड़ी कंपनी है, एविएशन से रिलेटेड अच्छा काम करती है, बट अंदर ही अंदर इस कंपनी के अगर आप फाइनेंशियल्स देखोगे तो ये कंपनियां उधार के ऊपर काम कर रही होती हैं। तो इसीलिए ये सारी चीज़ें चेक करनी यहाँ पे होती है, जो कि आप देख सकते हैं। देखिए मार्केट कैप कितना है, बहुत ही छोटा है। ऐसी बात नहीं कि पहले बहुत बड़ी कंपनी थी, छोटी कंपनी थी और छोटी बन चुकी है। सो ये कंपनी के लिए सर्वाइवल करना अभी और भी ज़्यादा टफ यहाँ पे होने वाला है। बाकी डेटा तो है ही नहीं, रिटर्न्स तो है ही नहीं, तो कहाँ से return on equity capital employed calculate होके आएगा। बुक वैल्यू भी आप देख सकते हैं माइनस में ही यहाँ पे चल रहा है। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ दोस्तों, जो कंपनी के रिजल्ट में हमेशा आप लोगों को दिखाता हूँ, ये देखना क्यों इंपॉर्टेंट होता है कि आपको एक अंदाज़ा देता है कि कंपनी की फाइनेंशियल वायबिलिटी कैसे चल रही है। तो कंपनी सेल्स तो कर रही है, कमाई तो हो रहा है, अठारह सौ, हज़ार, तेरह सौ सी आर तक का बिजनेस है, बट सामने खर्चा इतना है कि जितना कमा रहे हैं उससे भी ज़्यादा, दस कमा रहे हैं तो सामने पंद्रह का खर्चा। तो अल्टीमेटली कंपनी जितना बिजनेस कर रही है लॉस के ऊपर लॉस ही करते हुए जा रही है। एंड चलो आप लॉस कर रहे हो, ऐसे बहुत सारे कंपनीज है जो लॉस कर रही है एंड बिजनेस कर रहे हैं, बट वो कंपनी कैसे बिजनेस कर पा रही है? क्योंकि दोस्तों उनके पास फ्यूचर में अपॉर्चुनिटीज़ है कि वो ग्रो करेंगे, वो फंडिंग उठा सकते हैं, वहाँ पे इन्वेस्टर मिल जाते हैं, राइट। बट इस कंपनी की अगर हम लोग बात करें बिल्कुल कुछ भी नहीं है, क्योंकि कंपनी ने ऑलरेडी जो पैसा उठाया है जहाँ से, उनको ही वो रिपे नहीं कर पा रहे हैं। तो नो डाउट कोई भी इस कंपनी को और भी पैसा यहाँ पे देगा, मुझे तो लगता है नहीं, जो भी देगा वो मतलब पूरी तरीके से फंस भी सकता है, क्योंकि कंपनी पूरी तरीके से वेल्थ डिस्ट्रॉयर है, सिर्फ और सिर्फ अपनी सर्वाइवल के लिए स्ट्रगल यहाँ पे कर रही है, जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। कंपनी का क्वार्टरली रिजल्ट देख लो, पी एन एल देख लो, कुछ भी यहाँ पे एक भी फिगर यहाँ पे अच्छा नज़र यहाँ पे नहीं आ रहा है। अगर मैं शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करूँ तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं शेयर होल्डिंग पैटर्न में ना तो एफ I S ना तो डी एस ज़्यादा हम लोग को इसमें इंटरेस्टेड देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। एंड एफ I S भी आप देख सकते हो स्टेप बाय स्टेप एग्जिट होते हुए देखने को मिल रहे हैं, एंड डी एस भी स्टेप बाय स्टेप एग्जिट होते हुए देखने को मिल रहे हैं। यस, अच्छी बात है यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। अच्छी बात मतलब हमेशा वही चीज़ कि ऐसे चीज़ों में अभी फटाफट रिटेल इन्वेस्टर एंट्री करना स्टार्ट करेंगे, thirty four, then thirty seven, then thirty eight, then thirty eight point five nine. So इसके पीछे का रीज़न क्या है? यही रीज़न है कि P N L balance sheet को बिल्कुल भी ना देखते हुए स्टॉक के प्राइस को देखना कि प्लेन तो उड़ रहा है ना, तो चलिए कंपनी को खरीद ही लेते हैं। दोस्तों आपको पता भी नहीं चलेगा कब यहाँ पे कोर्ट का ऑर्डर आ जाएगा एंड ये कंपनी बंद भी हो सकती है। जेट एयरवेज भी तो ऐसा ही हुआ था। तो ये चीज़ें हम लोगों को पता है यहाँ पे होनी चाहिए। अगर आप Stock Market में इन्वेस्ट करना चाहते हो ये चीज़ें देख लो, बैलेंस शीट में देखो रिजर्व्स, अब कंपनी का पी एन एल मतलब प्रॉफिट ही नहीं है तो रिजर्व्स कहाँ पे आएंगे, राइट। तो अल्टीमेटली यही चीज़ बताती है कि एक बहुत ही मतलब सीक कंपनी है, कोई यहाँ पे ज़्यादा अपॉर्चुनिटी नज़र यहाँ पे नहीं आती। जो सर्वाइवल के लिए फाइट करता है वहाँ पे कोई इन्वेस्टमेंट की जो अपॉर्चुनिटी नहीं। हाँ, ट्रेडर लोग बहुत अच्छा फ़ायदा उठा सकते हैं, अप्स एंड डाउन्स का दोनों तरफ वो ट्रेडिंग करके पैसा कमा सकते हैं, बट वो हमारा काम नहीं है। ये चैनल इन्वेस्टमेंट के हिसाब से, तो इन्वेस्टर को मैं इतना ही कहना चाहूँगा कि जितना हो सके दूर ही रहो। इतने सारे कंपनीज है आप लोगों के पास, पाँच पाँच छः छः हज़ार कंपनी है बाजार में, ऐसे कंपनी के पास क्यों जाने का जहाँ पे सर्वाइवल ही खतरे का है। एंड इसके पहले भी ऐसे बहुत सारे कंपनीज हम लोग देख चुके हैं जो सर्वाइवल मोड में रहते हैं एंड कभी भी सडनली ऐसे स्टॉक में यहाँ पे हम लोग को बड़ी गिरावट भी देखने को यहाँ पे मिल सकती है। अभी ये कंपनी पैसा कहाँ से जुटाएगी जो खुद ही पैसा नहीं कमा पा रहे, तो क्या वही कोई अपना बिजनेस का कोई पोर्शन सेल करेगी या फिर इनके पास कोई इन्वेस्टमेंट है उसको बेच के, अगर वो होता तो वो पहले ही कर लेती। यहाँ तक नौबत आई है, मतलब कंपनी के पास कुछ ऐसा खास इन्वेस्टमेंट भी नहीं है एंड कंपनी भी बहुत ही बड़े फाइनेंशियल ट्रैप में मतलब अभी फंस चुकी है। सो बस ये केस स्टडी के लिए स्पाइस जेट एक बहुत ही अच्छा मटेरियल है जिसको आप लोग चाहो तो यहाँ पे स्टडी कर सकते हो। प्लीज़ ये कंपनी नीचे जाए तो उसको वैल्यू एडिशन करके ऐड करते ही मत जाना कि खरीद लेते खरीद लेते हैं, ऐसा बिल्कुल भी करना यहाँ पे नहीं है। बाकी फाइनल डिसीजन तो आप ही के ऊपर रहेगा, पैसा आपका है तो डिसीजन भी आप ही का होना चाहिए। सो, आशा करता हूँ वीडियो अच्छा लगा होगा तो जरूर लाइक एंड शेयर भी कर देना। देख लेते तीन हफ्ते बाद स्पाइस जेट कोई इसका बीच का रास्ता निकाल लेता है तो सुप्रीम कोर्ट से रिलेटेड अगला फैसला क्या रहेगा उसके ऊपर अभी हर किसी का फोकस रहने वाला है। सो, आशा करता हूँ वीडियो हेल्पफुल लगा होगा तो जरूर लाइक एंड शेयर कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।